दोस्तों, jugal sir online classes में आपका हार्दिक स्वागत है। आज मैं आपको जो बताने जा रहा हूँ वो है DMRC का जो पेपर आप देख रहे हो यहाँ, और इसी के ही बारे में आपको बता रहा हूँ जो आपको दिखाई दे रहा है यहाँ। ये DMRC का जो पेपर है ये आपको यहाँ पर देखिएगा, ये रोल नंबर वगैरह नाम वगैरह दिए गए हैं और ये है यहाँ 21 फरवरी 2020 का पेपर है, लेटेस्ट वाला है। 9 से लेकर के साढ़े दस बजे की शिफ्ट में ये पेपर हुआ था। यहाँ पर फीटर मेंटेनर ट्रेड का है, ये किसका है, फीटर मेंटेनर ट्रेड का है, याद रखिएगा। तो मैं ये हल करा रहा था, इसमें सीक्वेंस वाइज चल रहा था। पहले नंबर का मैंने 1 से लेकर के जो है यहाँ 15 तक मैंने करा दिए थे। इसके बाद जो है 15 से लेकर के मैं यहाँ अगला कराता हूँ, ठीक है। तो देखिएगा अपन बात करते हैं यहाँ, तो देखिए सबसे पहले अपन बात करते हैं एकल बेल्ट के लिए ढलवा लोहे से बनी पुली की रिम। यहाँ साफ साफ लिखा है कि एकल बेल्ट के लिए ढलवा लोहे से बनी पुली की रिम की मोटाई होती है। तो कितनी मोटाई होती है, तो ध्यान रखना, इस थिकनेस पूछी गई, ये फिक्स है। यहाँ एकल बेल्ट का मतलब होता है सिंगल बेल्ट, क्या होता है, सिंगल बेल्ट। और सिंगल बेल्ट के लिए बात कर रहा है तो सिंगल बेल्ट की अगर बात करते हैं तो इसमें ध्यान देने की बात है कि सिंगल बेल्ट के लिए है डी का मतलब डायामीटर होता है और यहाँ डी बटे तीन सौ, और जब डी बटे तीन सौ तो इसमें प्लस दो आता एम एम में से लेकर के अगर डी बटे दो सौ अगर आता तो उसमें प्लस आता तीन एम एम। तो ये बात ध्यान रखना। तो ये इसका आंसर है बिल्कुल तीसरे नंबर का बिल्कुल सही आंसर है, ये आपका रहेगा। चलिए अगर आगे बात करते हैं तो इसी में ही एक और आता है जो आप देख पा रहे हो यहाँ, तो ये है, ध्यान दीजिएगा कि वायु, सत्रहवां नंबर का क्वेश्चन है, देखिए लिखा साफ साफ कि वायु के संपर्क में आने पर आग पकड़ लेता है, अर्थात जो है उसको एयर में, हवा में खुला नहीं छोड़ सकते हैं। अब खुला अगर नहीं छोड़ सकते हैं, खुला अगर छोड़ते हैं तो वो वायु के संपर्क में आएगा आएगा, परिणाम स्वरूप क्या होगी, आग पकड़ लेगा और आग लग जाएगी। तो ये जो है ध्यान रखना है। तो वो कौन सा पदार्थ है इसमें से, तो क्या एल्यूमिनियम है? बिल्कुल भी नहीं है। एल्यूमिनियम तो आप जानते हो पारेषण वितरण लाइनों के जो तार होते हैं ना, तार पारेषण के और वितरण लाइनों के जो तार होते हैं वो तार जो है ट्रांसमिशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन के जो तार होते हैं वो एल्यूमिनियम के ही बने होते हैं। घरेलू वायरिंग में भी एल्यूमिनियम प्रयोग लाई जाती है, तो वायरिंग में भी जो है एल्यूमिनियम का प्रयोग किया जाता है। अतः ये दोनों तो क्योंकि ये तो खुले वायु में ही जाते हैं तो दिक्कत ही नहीं है, है ना। एल्यूमिनियम को आप जानते हो ए एल से व्यक्त करते हैं, जिसका एच को होता है बॉक्साइट। क्या होता है? बॉक्साइट। पूछा जा सकता है ये बॉक्साइट, तो यहाँ पर ध्यान रखना।
तो एल्यूमिनियम का अयस्क बॉक्साइट होता है जिसे एल से व्यक्त किया जाता है। आप अच्छी तरह से जानते हो, ये चालक होता है, है ना, चालक होता है, तन्य होता है, आघात वर्धनीय मतलब मेलेबल, आघात वर्धनीय है ना, आघात वर्धनीय मेलेबल होता है। तो ये एल्यूमिनियम की बात बता रहा था। बात बताते ढलवा लोहा भंगुर होता है, ठीक है, ये तन्य नहीं होता है, क्या नहीं होता है, तन्य नहीं होता और आघात वर्धनीय भी नहीं होता है। तो ये दोनों चीज़ें तो नहीं होती, लेकिन क्या होता है, ये भंगुर होता है। और ध्यान दीजिएगा, तो ये ढलवा लोहा आप जानते हो क्यूपोला फर्नेस में तैयार किया जाता है। अगर बात करते हैं स्टेनलेस स्टील, तो अच्छी तरह से जानते हो आप, जैसे अपना स्टील रूल आता है ना, स्टील रूल इस्पाती पैमाना, स्टील रूल है ना, स्टील रूल। अगर बात करते हैं तो स्टील रूल किसका बना होता है, इस्पाती पैमाना किसका बना होता है, स्टील रूल जो है स्टेनलेस स्टील का ही बना होता है, याद होगा आपको। अब आती है जो क्वेश्चन पूछा गया था उसका आंसर के बारे में। तो सोडियम ऐसा है जिसको केरोसिन में, किसमें, केरोसिन में या फिर मिट्टी के तेल में रखा जाता है, किसमें, मिट्टी के तेल में रखा जाता है। तो केरोसिन या मिट्टी के तेल एक ही बात है, दोनों एक ही चीज़ है, है ना। तो रखते हैं, अगर ये नहीं रखेंगे, ओपन हवा में रखेंगे तो हवा में संपर्क में आते ही ये क्या पकड़ लेगा, आग पकड़ लेगा। कौन, सोडियम। तो सोडियम को हमेशा किसमें रखा जाता है, यहाँ पर ध्यान रखना हम कि खुला नहीं रखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए ये रहा आपके स्क्रीन पर, अगला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, ठीक है, लीजिएगा। सबसे पहले अपन बात कर रहे थे यहाँ, ये लो वर्नियर कैलिपर के अल्पतम माप, वर्नियर कैलिपर के अल्पतम माप, वर्नियर कैलिपर के अल्पतम माप किस प्रकार से परिभाषित किया जाता है। तो ये पूछ रहा है कि अल्पतम माप किसे किसे कहते हैं। तो किसी मापी यंत्र द्वारा मापी जा सकने वाली अल्प माप को ही अल्पतम माप कहते हैं। चाहे वर्नियर कैलिपर हो, माइक्रोमीटर हो, स्टील रूल हो, कोई भी मापी यंत्र हो, उसके द्वारा मापी जा सकने वाली छोटी से छोटी, कम से कम माप जो है अल्पतम माप कहलाती है। जैसे स्टील रूल की अल्पतम माप होती है एक बटा दो अर्थात पॉइंट फाइव एम एम, जैसे वर्नियर कैलिपर की होती है जीरो पॉइंट जीरो दो एम एम, जैसे आपको यहाँ पर जीरो पॉइंट वन जीरो जो है माइक्रोमीटर या डायल टेस्ट इंडिकेटर की जो है लिस्ट काउंट होती है। तो ये होती है अल्पतम माप। अल्पतम माप का जो है इंग्लिश में बोलते हैं लिस्ट काउंट। क्या बोलते हैं, लिस्ट काउंट, मतलब अल्पतम माप। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना, तो ये यही पूछ रहा है कि अल्पतम माप की परिभाषा इनमें से कौन सा जो क्वेश्चन है ये बता पा रहा है, तो ये बताना है अपन को। चलो अपन इस पर चर्चा करते हैं।
तो पहला ऑप्शन है इसमें कि वह घटना जिसके कारण चालक का प्रतिरोध उस उस चालक का चालक की प्रतिरोधकता उस समय बदल जाती है जब विकृति अधीन होती है। इसका मतलब प्रतिरोध आप जानते हो आर एल, इसका मतलब आर एल होता है, और प्रतिरोध जो है ना आर अपॉन ए, लंबाई, यहाँ पर यहाँ पर देखना लंबाई के समानुपाती, लेकिन क्या होता है यहाँ पर ध्यान दीजिएगा तो प्रतिरोध जो होता है ये क्षेत्रफल के विलोमानुपाती होती है। तो क्षेत्रफल अगर प्रभावित तो होगा तो विलोमानुपाती हो जाएगी, और यहाँ पर देखिएगा ये चीज़ आपके यहाँ पर हो जाती है। तो इसका मतलब ये तो क्लियर हो गया कि पहला तो होगा ही नहीं, क्यों? क्योंकि ये तो कहीं पर ये तो प्रतिरोध का संबंधित है, ये चालकता के लिए इसमें आता है। अब बात आती किसकी, दूसरे नंबर पर, तो उस न्यूनतम दूरी दूरी के रूप दूरी के रूप में जिसे वर्नियर कैलिपर द्वारा सटीक रूप से मापा जा सकता। तो ये बिल्कुल सही आंसर है। तो किसी भी मापी यंत्र मतलब या वर्नियर कैलिपर का जिक्र दे तो सटीक ढंग से मापा जा सकता, न्यूनतम मतलब कम से कम दूरी होगी, है ना। तो वह मापी यंत्र जिसके द्वारा कम से कम न्यूनतम दूरी मापी जा सकती थी, कैलिपर का देखिए सटीक ढंग से मापा जाता हो, ये आ गया आपका zero point zero two M M. ये लिस्ट काउंट का जिक्र कर दिया और ये परिभाषा इसकी बन गई। तो आंसर नंबर दो बिल्कुल सही। अब तीसरा क्या कह रहा है देखिएगा ध्यान से, तीसरे में क्या चीज़ है, तो वर्नियर कैलिपर के वर्नियर पैमाने के एक वर्नियर पैमाने के एक छोटे विभाजन तथा मुख्य पैमाने के एक छोटे विभाजन के अंतर के रूप में। तो इसका मतलब है कि ये इसका सिद्धांत है, वर्नियर कैलिपर का सिद्धांत क्या क्या है, दो अनुरूप स्केलों के अल्पतम माप के अंतर के सिद्धांत पर। तो एक तो आ गया छोटा पैमाना और एक आ गया मुख्य पैमाना, तो इन दोनों के अंतर के सिद्धांत पर ये कार्य करता है। यही चीज़ यहाँ पर लिखी है। तो ये सिद्धांत हो गया। ये तो सिद्धांत, अगर सिद्धांत का जिक्र पूछता, सिद्धांत की परिभाषा पूछता तो तीसरे नंबर का सही होता, तो सिद्धांत की नहीं पूछी थी उसने। आगे प्रतिरोध में सापेक्ष परिवर्तन और लंबाई में सापेक्ष परिवर्तन के अनुपात। तो यहाँ पर अभी भी मैंने बताया था आर एन एल, तो क्षेत्र पर लंबाई बढ़ेगी तो यहाँ प्रतिरोध भी बढ़ेगा, लंबाई बढ़ेगी तो प्रतिरोध, लंबाई घटेगी तो घटेगा। तो ये लंबाई के समानुपाती प्रतिरोध होता है, जो कि रुकावट आप जानते हैं अच्छी तरह से। चलिए अपन आगे बात करते हैं इसी में नेक्स्ट क्वेश्चन। चलिए ये रहा आपकी स्क्रीन पर आपके सामने। अब देखिएगा अगला क्वेश्चन है यू कि शीतल, देखिए उन्नीस नंबर का क्वेश्चन है, यहाँ पर आप देख पा रहे हो अच्छी तरह से। तो शीतलक कूलेंट के रूप में प्रयुक्त तेल और जल का अनुपात होता है। चलिए शीतलक के रूप में एक तो होता है लोड ऑयल, क्या होता है लोड ऑयल। तो लोड ऑयल का जिक्र करें, लोड ऑयल नहीं होता है तो शीतलक के रूप में प्रयोग लाता है। दूसरे नंबर का सोल्यूबल ऑयल, क्या सोल्यूबल ऑयल, ठीक है, लोड ऑयल या सोल्यूबल ऑयल, ठीक है। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, तो लोड ऑयल या फिर सोल्यूबल ऑयल में बात करते हैं तो ऑयल की अगर बात की जाए, किसकी, ऑयल, तो ऑयल का मतलब यहाँ समझ रहे हो, ऑयल की अगर बात की जाए तो ऑयल और यहाँ पर बात करते हैं जल, है ना, एच टू ओ का जो अनुपात होगा, जल का अनुपात होगा तो जल का अनुपात रहेगा बीस और ऑयल का अनुपात रहेगा एक, अर्थात एक अनुपात बीस, चार नंबर का बिल्कुल सही है। ये बात आप याद रखना है, ओके, ध्यान रखिए। ये कटिंग में आता है, कटिंग ऑपरेशन में, किसमें, कटिंग जब करते हैं तो उसमें उसके जॉब को ठंडा रखने के लिए यहाँ ड्रिल वगैरह में इसका यूज किया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा आपकी स्क्रीन पर। चलिए यहाँ पर देखते हैं का, का प्रयोग, ध्यान दीजिएगा, इसमें एक एक चीज़ को क्लियर करना है आपको, कोई कंफ्यूजन नहीं रखना है। तो अपन बात कर रहे हैं फिर का प्रयोग धातु का प्रयोग कार्य का प्रयोग कार्य वस्तु की सतह से चिप हटाने के लिए किया जाता है। चिप्स का मतलब होता है छीलन, क्या होता है, छीलन को हटाने के लिए किया जाता है। तो छीलन को हटाने के लिए किसका प्रयोग करेंगे, स्क्रैपर का, कि सैंड पेपर का, कि रेती का, कि हथौड़े का। तो आप अच्छी तरह से जानते हो कि स्क्रैपर का ही यूज करेंगे। स्क्रैपर फाइल जैसा ही होता है, लेकिन इसमें अंतर सिर्फ इतना सा को होता है, ये थोड़ा सा उभरा हुआ भाग होता है, ये आगे से जैसे कोई भी जॉब है, अब जॉब है तो इसको क्या करेगा कि मान लीजिए इसके आगे कोई जॉब है और इसमें कहीं ना कहीं उभार आ जाता, छोटा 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 कहीं ना कहीं, तो उस, उस जॉब पर से जो है हाई स्पोर्ट्स को हटाता है। तो ये हाई स्पोर्ट्स को हटाने के लिए जो प्रयोग में लाया जाता है ये होता है स्क्रैपर। तो किसी भी जॉब से हाई स्पोर्ट्स को, हाई स्पोर्ट्स को, हाई स्पोर्ट्स को हटाने के लिए, अब हाई स्पोर्ट्स के रूप में वहाँ पर चिप्स भी हो सकते हैं, छिलन भी हो सकते हैं, तो उसको हटाने के लिए स्क्रैपर का प्रयोग किया जाता है, जिसका मतलब होता है यहाँ खुरचनी। क्या होता है, खुरचनी, ये आप अच्छी तरह से जानते हो। सैंड पेपर का मतलब तो होता है, इसका एमरी पेपर भी बोलते हैं। सैंड पेपर मतलब एमरी पेपर, सैंड का मतलब होता है रेत और पेपर जो होता है, इससे क्या होता है कि जैसे किसी को भी जॉब को, ये जॉब है, इसको फिनिशिंग देनी है, तो उसको फिनिशिंग देने के लिए इसका उपयोग करते हैं। तो ये याद रखना, इसको सब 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 करना है तो उसके लिए आता है अंतिम पॉइंट में, तो ये आता है सैंड पेपर। रेती, रेती का यूज यहाँ आप जानते हो, फाइल, फाइल का उपयोग फिनिश के लिए किया जाता है। किसके लिए, फिनिशिंग कार्य के लिए, है ना। तो फिनिशिंग का मतलब होता है यहाँ पर परिष्करण, परिष्करण कार्य के लिए इसका उपयोग करता है। हथौड़े का उपयोग करते हैं चोट मारने के लिए, क्या करने के लिए, ठोकने, पीटने और चोट मारने के लिए, ठोकने, पीटने ना वह चोट मारने के लिए, याद होगा आपको, ठीक है। तो अच्छी तरह से पता है ये दोनों के दोनों ही हाई कार्बन स्टील के बने होते हैं, रेती हो या हथौड़ा, दोनों के दोनों हाई कार्बन स्टील की। ये स्क्रैपर भी हाई कार्बन स्टील का बना होता है, सैंड पेपर तो रेत होती है, पेपर आपको जानते हो अच्छी तरह से। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी पड़ेगी, राइट। उम्मीद है मेरी ये बातें आपको समझ में आ रही है। तो आप हम चलते हैं आगे इसी क्रम में। तो देख पा रहे हैं, तो यहाँ पर अपन इसी को ही देख पा रहे हैं, देखिएगा, और इन्हीं पर ही चर्चा करते हैं। तो क्या होता है, तो एक एक चीज़ को क्लियर कर देखिएगा। मैं बात कर रहा था यहाँ पर अगला ही क्वेश्चन ये रहा आपके सामने, रॉकवेल हार्ड कठोरता परीक्षण में मैं एच आर सी विधि में इंडक्टर को, को के प्रीलोड के साथ प्रीलोड प्रीलोडेड किया जाता है, तो प्रीलोडेड किया जाता है। इसका मतलब सबसे पहले एच आर सी क्या है, एक्चुअल में क्या है कि हार्डनेस, हार्डनेस मतलब कठोरता को मापने के लिए जिस साधन का उपयोग करते हैं वो आपका होता है रॉकवेल हार्डनेस। और रॉकवेल हार्डनेस का ही अपन यहाँ पर जिक्र कर रहे हैं। देखिएगा, मैं जिस तरह से आपको बता रहा था उसी क्रम में आपको देखना है। तो यहाँ पर देखिएगा एच आर सी का मतलब होता है कठोरता के मापन के लिए, कठोरता मापते हैं तो कठोरता को माप लिया। लेकिन एच आर सी की अगर बात करते हैं तो इससे मेजरिंग जब करते हैं, मेजरिंग, तो मेजरिंग का मतलब क्या होगा, तो मेजरिंग में आपके तीन प्रकार की कठोरताएं मापी जाती है। खरोच जिसको बोलते हैं स्क्रैच, क्या बोलते हैं, खरोच का मतलब क्या होता है, जिसको बोलते हैं स्क्रैच। तो यहाँ एक होता है खरोच, कौन सा टेस्ट, यहाँ पर खरोच वाला टेस्ट एच आर सी में ज्ञात करते हैं। एक होता है इन इन इंडेटेंशन इंडेटेंशन और एक होता है प्रतिपक्ष, क्या होता है, प्रतिपक्ष। तो यहाँ पर प्रतिपक्ष जो पेक्स पे जो होता है ये होता है, ये तीन प्रकार का आपको यहाँ पर खरोच वाला होता है। कोई भी जॉब है तो या तो उसमें तीन प्रकार का यहाँ पर परीक्षण होता है। और इसको जो है चेक करने के लिए इंडेटेंशन का उपयोग, इंडक्टर का जो है इसके लिए प्रीलोड किया जाता है। तो प्रीलोड के लिए अपन यहाँ पर बल का यूज करते हैं और बल का मात्रक न्यूटन होता है। परिणाम स्वरूप या फिर भार का जो है यूज करते हैं, तो प्रीलोड के रूप में भार या बल का प्रयोग करते हैं। और यहाँ अगर बात करते हैं तो प्रीलोड में जो किया जाता है वह ninety eight, ninety eight point zero seven newton जो है इस पर यहाँ पर प्रीलोड किया जाता है, तब जाकर के इसकी एच आर सी कठोरता को क्या कर सकते हैं, पुनः मापन कर सकते हैं एच आर सी विधि इंडक्टर के द्वारा। तो ये याद रखना आपको कि कौन से नंबर का यहाँ पर बाकी का इसमें नहीं किया जाता है। चलिए अपन बात कर रहे हैं आगे नेक्स्ट इसी क्रम में, तो आपका क्या है, तो ध्यान दीजिएगा कि एक, एक एक मॉड्यूल मॉड्यूल वन वाले गियर की वर्तीय पिच के बराबर होता है। तो वर्तीय जो पिच है मतलब जो सर्कुलर जो पिच है उसके बारे में आपको बताना है कि किसके बराबर होती है। तो आपको नॉलेज के तौर पर बता देता हूँ मैं कि यहाँ जो वर्तीय पिच होती है वो होती है, याद रखिएगा, तो पाई का मतलब क्या होता है आप अच्छी तरह से जानते हो। पाई का मतलब होता है बाईस बटे सात, क्या होता है? बाईस बटे सात या तीन पॉइंट चौदह, राइट। दोनों में से कोई भी वर्ड अपन ले सकते हैं। तो ये पाई का ही मान होता है। तो यहाँ एक वर्तीय चिप का जो वैल्यू होता है, जिसका ये कह रहा है कि एक मॉड्यूल गियर में वर्तीय चिप एक में वर्तीय चिप बराबर होती है एक पाई के, और एक पाई बराबर होता है थ्री पॉइंट चौदह, अर्थात बाईस बटे सात भी अपन लिखेंगे तो बिल्कुल सही हुआ। तो ये आंसर है। अब आपसे यूँ ही क्वेश्चन में एक का ना पूछ करके मान लीजिए एक पिच का मैं अगर सही सही बताऊँ तो पूरा अगर डिटेल बताऊँ तो ऐसा लिखा रहता एम का मतलब होता मॉड्यूल, है ना, बराबर वन, वन का मतलब ए। अब इसी की अगर बात करता हूँ तो पी, पी का मतलब पिच होता है, बराबर वन पिच में कितना आएगा थ्री पॉइंट वन फोर, राइट, या फिर इसको बोल सकते हैं एक पाई, राइट। यहाँ पर बात समझ गए ना, एक पाई, ये आपको पाई का सिंबल है। तो इस तरह से आप यहाँ पर क्लियर कर सकते हो। तो ये चीज़ आप यहाँ पर देख सकते हो जिसका मैं जिक्र कर रहा हूँ। तो ध्यान दीजिएगा, अगला मैं आपको इसमें ये एक की जगह अगर दूसरा भी आ जाता तो एम बराबर टू, टू यहाँ पर बराबर टू, यहाँ पर ध्यान रखना ये यहाँ सी नहीं है, ये कोष्टक है, यहाँ पी, पी बराबर। अब बात करते हैं तो तीन का दुगना छः और चौदह का मतलब होता है अट्ठाईस, या टू पी क्या होता है, टू पाई, क्या होता है टू पाई। तो इस तरह से आपके आ जाता। और वही अगर आपके तीन में आ जाएगा तो तीन के लग, आपको अगर आपसे यही चीज़ तीन के लिए पूछ लेता है, एक की जगह तीन देता है कि तीन गियर वाले, तो फिर आपको क्या करना था, साफ साफ तीन गियर के लिए भी वही एम आ जाता है, या फिर सीधा आप डायरेक्ट यूँ भी कर सकते थे तीन पाई, क्या कर सकते थे तीन पाई, क्या कर सकते थे तीन पाई। और तीन पाई आप जानते हो वैल्यू कितनी होगी नाइन पॉइंट फोर टू, है ना, यहाँ पर यही वैल्यू आएगी ना, है ना भाई तीन पॉइंट चौदह से अगर इसको गुणा करोगे तो ये प्राप्त होगा अपन को तीन से। चलिए ये भी बात क्लियर होगी। अगर यही चार के लिए दे देता है तो चार से गुणा कर देते, चार बराबर अपने पास में क्या आ जाता है तो एम यहाँ पर ये चार आ जाता। और चार के लिए अब आप अच्छी तरह से जानते हो जब चार अगर आया है तो यहाँ पर एम, एम जगह और चार की जगह चार, और आपको तो चिप रहा तो यहाँ पर फोर फाइव वैल्यू आ जाती, और फोर फाइव का मतलब होता तीन पॉइंट चौदह को चार से गुणा करेंगे, परिणाम स्वरूप अपन को प्राप्त होगा बारह पॉइंट छप्पन। तो ये आंसर आता है। तो इस टाइप से आपको देखना पड़ेगा कि कौन से का, तो प्रथम वाले का जब पूछा गया तो यहाँ पर केवल आंसर क्या होगा तीन पॉइंट चौदह। उम्मीद है ये बात आपको समझ में आ रही है। तो सारी की सारी बातें अपन एक एक करके ही क्लियर कर रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा आपकी स्क्रीन पर।
यदि तेईसवें चल रहे हैं अपन, यदि किसी हथौड़े में लगा हैंडल ढीला हो जाए तो क्या होगा? आपसे पूछा कि कोई हथौड़ा आपके पास और उसमें लगा हुआ कोई हैंडल है वो ढीला हो जाए, क्या हो जाए? ढीला, तो क्या होगा? अच्छा समर्थक करेगा, सवाल ही नहीं उठता, अच्छा समर्थक नहीं कर सकता है ना, अच्छी पकड़ करेगा, सवाल ही नहीं उठता, है ना, सही ढंग से कार्य करेगा तो ये भी नहीं उठ सकता, तो दुर्घटना का कारण बन सकता। क्योंकि यहाँ आप अच्छी तरह से जानते हो ये कोई भी हैमर है आपका, और इस हैमर की अगर मैं बात करूँ तो इस हैमर में अगर यहाँ ध्यान दीजिएगा, इस हैमर में अगर आपने यहाँ पर क्या लगा रखा है, ये हैंडल लगा रखा, अब ये निकलेगा, आप अच्छी तरह से जानते हो निकलेगा तो ये किसी के सर पे लग सकता है, किसी की चोट लग सकती है, किसी दूसरे के लग सकती है, अपने लग सकती है, तो क्या होगा, ये दुर्घटना का कारण बनेगा। कारण क्यों निकल जाएगा, और ये निकला तो ये हैमर जो जाएगा किसी के सर पे, परिणाम स्वरूप बड़ी दुर्घटना हो सकती है। अतः ये बात आपको ध्यान रखनी पड़ेगी कि ये दुर्घटना का कारण बन सकता है। अब आपके लिए अगला क्वेश्चन ये रहा, तो आप देखिएगा यहाँ पर क्लियर कीजिएगा, तो यहाँ आप देख सकते हो 24 नंबर का क्वेश्चन है, एक गैर आघात वर्धनीय धातु है, एक गैर आघात वर्धनीय धातु है। यहाँ पर कौन सी, मतलब non malleable, non malleable, मैं मेलेएबल मेटल। तो नॉन मेलिएबल मेटल का मतलब होता है गैर आघात वर्धनीय धातु, मतलब झटकों को, ताकत, चोटों को सहन न कर सके ऐसी। तो यहाँ पर तांबा जानते हो, तांबे पर कितनी भी चोट मारो पत्ता होता जाता, तन्य है, आघात वर्धनीय है। तो तांबा तन्य है, आघात वर्धनीय है, तांबा तन्य है और क्या है, आघात वर्धनीय है, आघात वर्धनीय है। और चालकता में इसका जनाब ताप में, किसमें, ताप में, ताप में और चालकता में, किसमें, चालकता में और तन्यता में सेकंड स्थान है। कौन सा स्थान है? सेकंड। हाँ ध्यान रखना, सेकंड स्थान है। अगर मैं बात करना चाहूँगा तो ध्यान दीजिएगा, अगर इसी क्रम में तो किसमें किसका स्थान है यहाँ देख पा रहे हो ना आप, तो यही चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ। तो दोस्तों ये जो चीज़ है आप देख सकते हो, क्लियर कर सकते हो। अपन बात कर रहे हैं तांबे की, किसकी, तांबे की। इसी के बाद बात करेंगे तो किसकी, पीतल की। किसकी बात करेंगे इसी बाद में अपन, पीतल की। तो यहाँ पर तो देखिएगा मैं जो जिक्र बता रहा था आपको, यहाँ पर ध्यान देना। तो ये सबसे पहले यहाँ तांबा के मैंने बताया, पीतल आप जानते हो ये होता है पीताजी तांबा प्लस जस्ता, इनसे मिलकर के बना होता है, मतलब C U plus Z N से मिलकर के बना होता है पीतल, आप अच्छी तरह से जानते हो। यहाँ पारा जो होता है सामान्य ताप पर जो है द्रव अवस्था में पाया जाता है, लेकिन ये धातु तत्व है और धातुओं में एक अपवाद भी है। क्या है, अपवाद जो द्रवावस्था में पाया जा रहा पारा, जिसे एच जी से व्यक्त करते हैं, और इसका उपयोग करते हैं थर्मामीटर में। किसमें? थर्मामीटर में। थर्मामीटर में जो द्रवावस्था में रहता होगा, देखा होगा ना आपने, आपने डॉक्टर पास गए मुंह में डाला होगा, है ना, वो थर्मामीटर रहता है, तापमान चेक करता है, ठीक है। इसके बाद में आपने देखा होगा तो ये एक और होता है जिसको बोलते हैं अपन बैरोमीटर। तो बैरोमीटर में भी इसका उपयोग करते हैं। तो थर्मामीटर हो, बैरोमीटर में इसका उपयोग किया जाता है, जिसे मरकरी अर्थात पारा कहते हैं। माइनस उनचालीस डिग्री सेल्सियस ताप पर यह जम जाता है। क्या हो जाता है? जम जाता है। ये पारा होता है जो धातुओं में एक अपवाद है जो द्रवावस्था में पाया जाता है, जिसका अयस्क सीने बार होता है। क्या होता है? अयस्क सीने बार होता है, ठीक है। प्लेटिनम की बात करते हैं तो इसको सफ़ेद सोना कहते हैं। क्या कहते हैं? सफ़ेद सोना, सफ़ेद सोना, है ना। अब सोना हो या प्लेटिनम हो, क्या हो? सोना हो या प्लेटिनम हो, क्या हो? प्लेटिनम हो या फिर अपने हीरा हो, इन सभी को कैरेट में मापते हैं। किसमें? कैरेट में। और एक कैरेट बराबर होता है, यहाँ पर एक कैरेट बराबर होता है 200 एम जी या फिर 0.2 ग्राम। याद रखना, ये बात आपको याद रखना है। तो दोस्तों उम्मीद है ये सारी की सारी बातें आपको समझ में। अगला क्वेश्चन आप देख रहे हो यहाँ पर देखिएगा, किसी सतह फिनिशिंग पर अधिक ध्यान न देते हुए, मतलब ज़्यादा फिनिशिंग कोई ना हो, ध्यान न देते हुए, मतलब ध्यान न देते हुए ग्राइंडिंग का प्रयोग करके धातु को तेज गति से हटाने की प्रक्रिया अर्थात तो ऑपरेशन को क्या कहा जाता है। तो यहाँ पर किस पर अधिक फिनिशिंग पर ध्यान न देते हुए उस ऑपरेशन को कहते हैं अपन यहाँ पर स्निगिंग। क्या कहते हैं? तो यहाँ पर देखिए ग्राइंडिंग का तो प्रयोग करते हैं लेकिन ज़्यादा फिनिशिंग न देखते हैं तो उसको बोलते हैं स्निगिंग। दो तो यहाँ पर ये ऑपरेशन कहलाता है स्निगिंग। जिस प्रकार से फाइल के द्वारा जो कार्य किया जाता है वो फाइलिंग अर्थात रेतना कहलाता है। उसी प्रकार से यहाँ पर होबिंग्स भी आपका यही इसी प्रकार से होता है। होबिंग क्या होता है? गियर एवं स्पिलन। होबिंग की अगर बात करते हैं तो गियर हो या स्पिलन हो एवं एरो एरोस्ट्रॉप हो को काटने में किया गया, यहाँ पर काटने का जो कार्य किया जाता है, इनको गियर वगैरह के लिए जो काटने का कटिंग करने का जो कार्य किया जाता है उसको होबिंग्स कहते हैं। यहाँ चीजल, चीजल के मतलब छेनी के द्वारा जो कार्य किया जाता है तो वो आपका क्या कहलाता है? चीजल कहलाता है। तो इसी को क्रिया को बोलते हैं चीजलिंग। क्या बोलते हैं? चीजलिंग। तो यहाँ पर गियर वगैरह के लिए जो कटिंग की जाती है उसको होबिंग, फाइलिंग हो गया आपका, फाइल के द्वारा कार्य किया जाता है। और स्नैगिंग आपको अच्छी तरह समझ गए यहाँ की सतह, सतह फिनिश पर अधिक ध्यान न देते हुए ग्राइंडिंग करने की क्रिया स्नैगिंग कहलाती है। तो ये सारा आप क्लियर स्पष्ट हो गया। नेक्स्ट अपन इसी क्रम में चलते हैं। तो यहाँ पर अगला क्वेश्चन आपके कि ऑक्सी एसिटिलीन गैस में ऑक्सीजन गैस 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 होती है।
तो यहाँ क्वेश्चन देखिए ध्यान से कि ऑक्सी एसिटिलीन में किसकी बात कर रहे हैं, ऑक्सी एसिटिलीन गैस में वे, गैस वेल्डिंग में ऑक्सीजन सिलेंडर का रंग होता है। तो यहाँ रंग पूछा गया और वो भी किसके, ऑक्सीजन सिलेंडर का रंग। अब ऑक्सी एसिटिलीन में अगर बात करते हैं तो उसका रंग होता लाल। अगर लाल शब्द न होता तो आप क्या कर सकते थे, मैरून कर सकते थे, लेकिन अगर लाल है तो पहली प्राथमिकता लाल ही देंगे। लेकिन यहाँ ऑक्सीजन की बात करते हैं और ऑक्सीजन की ही अगर यहाँ ना होकर के सी टू एच टू की होती बात, मतलब एसिटिलीन की अगर बात होती, किसकी होती है, एसिटिलीन की अगर पर्टिकुलर बात होती तो वो रंग आता है काला। कौन सा आता है, काला। तो ऑक्सीजन के लिए लाल और यहाँ पर देखिएगा एसिटिलीन के लिए काला रंग होता है। तो यह ध्यान रखना, आपको दोनों चीज़ें मैंने स्पष्ट कर दी है, है ना। और ऑक्सीजन और एसिटिलीन से मिलकर के यहाँ ऑक्सी एसिटिलीन बनता है, जो कि आप समझ ही गए हो। इसमें आप और आगे बात करते हैं तो अगला आता है रुक्षणता। रुक्षणता का मतलब होता है रफनेस। क्या होता है, रफनेस मतलब बहुत ही ज़्यादा रुक्ष्ण को, रुक्षणता को निम्न में से किसके रूप में परिभाषित किया जाता है। तो इसकी रुक्षणता की डेफिनेशन पूछ रहा है कि रुक्षणता को किस तरह से परिभाषित करेंगे। तो यहाँ पर लैंग्वेज थोड़ी डिफिकल्ट आपको लगेगी, लेकिन ज़्यादा कोई खास नहीं है। विभिन्न ऊंचाई, विभिन्न ऊंचाई और विभिन्न रिक्तियों, विभिन्न ऊंचाई और विभिन्न रिक्तियों वाली घाटियों और पहाड़ियों की हल्की चढ़ान, mountain sections of valley and hills. मैं अगर बात करना चाहता हूँ तो आप यहाँ पर हिल्स माउंटेन्स का कुछ भी नहीं है, मान लीजिए कोई जॉब है, राइट, समझना बात को, ये कोई जॉब है, सरल लैंग्वेज में समझने की कोशिश कीजिएगा। इस जॉब में अगर यहाँ पर बात करते हैं तो कुछ ऐसी चढ़ाने और फिर कुछ ऐसी, कुछ हल्की हल्की ऐसे, तो इस टाइप की जो हल्की चढ़ाने, उतार चढ़ाव उतार, इस टाइप का जो रहता है, इन वैलीज और घाटियों को इसको रुक्षणता कहते हैं। क्या कहते हैं, इसको रुक्षणता कहा जाता है। तो इसी बात को रफनेस कहते हैं। और यहाँ पर ये लिखा कि विभिन्न ऊंचाई की रिक्तियों, रिक्तियों मतलब कमियों एवं हल्की पहाड़ियों की चढ़ान और उतार जो कहलाता है, हिल्स और पहाड़ी कहलाते हैं, तो उसको क्या बोलते हैं यहाँ, रुक्षणता कहते हैं। तो ए नंबर का आंसर बिल्कुल आपका सही है। दूसरा चाटी घाटियों की चढ़ान, चढ़ान मान लीजिए ये है, इसको बोलते हैं घाटियों की चढ़ान। अब ये कोई टेपर, टेपर कहलाएगी तो घाटियों की चढ़ान तो टेपर एक्चुअल में यूँ कहलाएगी, ये घाटियों की इसको बोलते हैं चढ़ान। अब यहाँ से अगर कोई चल रहा तो ये चढ़ान तो इसके लिए, तो ये घाटियों की चढ़ान हो जाती है, जिसे टेपर कह सकते हैं, है ना। अब यहाँ पर आकलन की गई लंबाई के माध्य का प्रोफाइल तथा यहाँ पर लिखा प्रोफाइल तथा वर्ग माध्य विचलन, ये आपका होगा ही नहीं। इसके बाद पहाड़ियों की चढ़ान वही आता है, बात एक ही है, घाटियों की चढ़ान पहाड़ियों की चढ़ान दोनों ही सेम ही कंडीशन है। तो इस तरह से आंसर ये इसका सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका ये रहा कि उष्मीय उपचार कौन सी, किसकी बात कर रहे हैं अपन, यहाँ पर हीट ट्रीटमेंट की बात कर रहे हैं। तो उष्मीय उपचार प्रक्रिया में हीट ट्रीटमेंट ऑपरेशन के संबंध में निम्न में से कौन सा कथन सत्य है। अब इस बार सत्य पूछा, अधिकतर आपको न शब्द देता था, लेकिन इस बार न शब्द नहीं होकर के क्या है, सत्य है। तो यहाँ जॉमिनी एंड कोचिंग टेस्ट परीक्षण, ज्वामिनी एंड कोचिंग टेस्ट परीक्षण में क्वेच क्वेच टेस्ट टेस्ट में समन माध्यम में माध्यम समन माध्यम के रूप में तेल का प्रयोग किया जाता है। नहीं भाई, इसमें कोई भी तेल का प्रयोग नहीं करते हैं, अतः ये तो आपका यहाँ पर सत्य नहीं है। ठीक है, ज्वामिनी और कैचिंग में ऐसा नहीं किया जाता है, ये आपको अपन को ध्यान रखना पड़ेगा। ज्वामिनी किसे कहते हैं एक्चुअली, ज्वामिनी और कैच टेस्ट किसे कहा जाता है, सबसे पहले तो ये आपको याद रखना होगा। तो मैं अगर बताना चाहता हूँ तो ज्वामिनी टेस्ट का मतलब होता है स्टील, आप जानते हो अच्छी तरह से, जब स्टील को अपन गर्म करते हैं और गर्म करके फिर ठंडा करते हैं और उसके कठोर, देखिएगा यहाँ पर जो है फिर क्या करते हैं, ये क्रिया क्वेच कहलाती, क्या कहलाती, क्वेच। गर्म करके गर्म करके ठंडा करना, ये क्रिया क्वेच कहलाती, क्या कहलाती है, क्वेच, है ना। अब क्वेच उसके बाद इसमें कठोरता को चेक करना यहाँ कहलाती है, या कठोरता को मापना जा, जामिनी टेस्ट कहलाता है। तो इस तरह से जो समझ सकते हो आप यहाँ। अब आपकी ये तो आंसर होगा नहीं, तो ये नहीं है, बिल्कुल तेल का प्रयोग नहीं करते इसमें। लौह आधारित मिश्र धातुओं में भंगुरता बढ़ाने के लिए टेम्परिंग की जाती है। चलिए देख ध्यान रखना है, लौह आधारित धातुओं में भंगुरता बढ़ाने के लिए टेम्परिंग की जाती है। तो यहाँ पर ध्यान रखना है, यहाँ पर जो है भंगुरता को बढ़ाया नहीं जाता है टेम्परता के लिए। टेम्परता की अगर बात करते तो टेम्परिंग क्यों की जाती है, ये चीज़ आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ टेम्परिंग जो की जाती है तो वो भंगुरता नहीं बढ़ती है यहाँ, इससे तो आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, एक्चुअल में क्लियर करते हैं वापस। तो यहाँ पर उसमें उपचार क्या है, तो पहला आपका बिल्कुल सही नहीं है, है ना। दूसरा आपका है लोहा आधारित धातुओं की भंगुरता बढ़ाने के लिए टेम्परिंग की जाती है, तो भंगुरता को तो कम करते हैं टेम्परिंग के माध्यम से, उसे मशीनिंग योग्य बनाते हैं। कैसे बना, मशीनिंग योग्य बनाया जाता है, तो मशीनिंग योग्य बनाया जाता है, तो मशीनिंग जिससे उस पर मशीनिंग क्रिया कर सकें। अब मार टेम्परिंग प्रक्रियाओं में समन सीमाओं को पार करने के लिए डिजाइन किया जाता है, तो ये बिल्कुल सही है। मार टेम्परिंग क्या होता है, सबसे पहले तो ये है यांत्रिक गुणों में सुधार करना। मार टेम्परिंग का मतलब होता है मैकेनिकल जो प्रॉपर्टी जो होती है, मतलब यांत्रिक गुणों में सुधार करने की क्रिया को मार टेम्परिंग बोलते हैं। तो समन सीमा तक डिजाइन किया गया, तो समन सुधार करके और उसमें क्या करना, भंगुरता, उसमें क्या करना है यहाँ पर कि भंगुरता को, ब्रिटलनेस को क्या करना है, कम करने की क्रिया कहलाती है मार टेम्परिंग। मार टेम्परिंग प्रक्रिया में शमन सीमाओं को पार करने के लिए डिजाइन किया जाता है, तो ये क्रिया आपका बिल्कुल सही है, इसमें आपको ध्यान रखना। अगला आता है फ्लाइट तथा मार्टेम्पिंग प्रक्रिया के अंतिम चरण चरण के रूप में प्राप्त होना, तो ये भी बिल्कुल आंसर आपका सही नहीं है। तो इस तरह से आपको एक एक चीज़ का मैंने क्लियर कर दिया है, और जो आप देख ही रहे हो यहाँ पर, तो इस तरह से अपन यहाँ पर आपके फीटर का जो है, जो भी चीज़ें आपको बताई आई थी अपने DMRC में, वो सारा मैं क्लियर कर रहा हूँ। अब अगला आता है आपके पास में, तो वो आता है ब्लाइंड होल। ब्लाइंडिंग होल, ध्यान दीजिएगा, ब्लाइंडिंग होल के स्टेप, स्टेप का मतलब समझते हो ना, ये स्टेप होते हैं। चलो सर, उसमें ये कोई होल है, आ, ये है अंधा होल है, ठीक है, अंधा होल है, यहाँ तक कि इसमें होल किया गया है। लेकिन ब्लाइंडिंग होल की स्टेप पर इसमें भी स्टेप ऐसे बनाई गई है, छोटी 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 स्टेप। तो स्टेप मतलब समझ लो, स्टेप का मतलब सरल लैंग्वेज में यूँ है, ये ये और ये इस टाइप की कंडीशन बन जाती है। कहने का मतलब ब्लाइंडिंग होल में स्टेप, ब्लाइंडिंग होल में स्टेप गहराई, स्टेप गहराई मापन के लिए प्रयोग किया जाता है। तो किसका प्रयोग करते हैं स्टेप को मापने के लिए? कोई अंधा छिद्र है, है ना, ब्लाइंडिंग होल का मतलब अंध छिद्र, अंध छिद्र, अंध, अंध छिद्र। तो अंध छिद्र में आपको क्या करना है यहाँ पर, तो वर्नियर ऊंचाई मापन, तो वर्नियर की हाइट मापा जाता है, तो हाइट मापने के लिए किया जाता है। तो वर्नियर ऊंचाई मापन के लिए भी ऐसा किया जाता है। तो वर्नियर ऊंचाई मापन का मतलब क्या होता है? वर्नियर ऊंचाई गेज होता है, वर्नियर हाइट गेज होता है, जिसके द्वारा यहाँ पर देखिएगा प्रमापी का मतलब होता है गेज। और एक बात बताऊँ तो वर्नियर हाइट गेज जो है ना, एक वर्नियर पैमाना है जिसके द्वारा मार्किंग करते हैं। क्या करते हैं? मार्किंग। और मार्किंग भी कितनी परिशुद्धता में, zero point zero two M M की परिशुद्धता में। और ये दो अनुरूप स्केलों के अब तक माप के अंतर के सिद्धांत पर ही कार्य करता है। तो मार्किंग करने वाला सबसे परिशुद्ध मार्किंग टूल्स है जिसे वर्नियर हाइट गेज कहते हैं। यहाँ पर माइक्रोमीटर स्क्रू गेज, स्क्रू के गेज है तो यहाँ माइक्रोमीटर है तो ऐसा ही होता है। ये कोई भी यहाँ चूड़ी पैच देख लीजिएगा, अब इसकी गहराई हो चूड़ी की यहाँ से यहाँ तक, है ना, पिच हो ये एक चूड़ी के सेंटर से दूसरी चूड़ी के सेंटर के बीच की दूरी पिच हो यहाँ पर, या फिर एंगल हो इन दोनों चूड़ियों के बीच का कोण हो, तो यहाँ पर देखिएगा चूड़ी का कोण, ध्यान रखना चूड़ी का कोण। दूसरा यहाँ पर जो है ना उसकी गहराई है ना, गहराई कोण एवं पिच के मापन के लिए जिसका प्रयोग किया जाता है तो वो होता है माइक्रोमीटर स्क्रू गेज, जो कि zero point zero one M M की परिशुद्धता में माप सकता है। कितने की में? Zero point zero one M M की। अतः ये देख ही रहे हो आप। अब अगला आता है वर्नियर गहराई मापन। अब यहाँ पर भी क्या है, गहराई मापने के लिए, यहाँ पर भी क्या है, गहराई मापने के लिए। अब जब स्टेप ही बने हुए हैं तो डेप्थ, वर्नियर डेप्थ गेज का प्रयोग इसमें बिल्कुल सटीक रहेगा। तो ये आंसर इसका होगा, इसमें सोचने की जरूरत नहीं है। ब्लाइंडिंग होल की गहराई मापने के लिए गहराई पर मापी अर्थात गहराई गेज का प्रयोग करेंगे, डेप्थ गेज का प्रयोग करेंगे, तो ये आंसर बिल्कुल सही है। फिर भी आप देख सकते हो। अब आता है सार्वत्रिक सतही मापी, यूनिवर्सल सरफेस गेज। एक्चुअली में यूनिवर्सल सरफेस गेज का यूज यहाँ नहीं करते, लेथ मशीन का जो सेंटर होता है ना, इधर चक्र इधर चक्र, इन सेंटरों के बीच में ये गोल गोल गो, कोई गोल जॉब है, तो यहाँ पर इसके रख करके एक यूनियन ये अपने यहाँ पर बना करके इससे जो है ना चेक करते हैं, तो वो होता है जिसकी सहायता से आप जानते हो। तो ये जो चीज़ है तो आप समझ सकते हो। तो यहाँ इसके द्वारा सतह किसी भी जॉब पर जो है ना सीधी रेखा भी खींची जा सकती है, समानांतर रेखा भी खींची जाती है। एक ऐसा बीम होता है और एक इसमें जो है ना स्क्राइबर लगा रहता है, बैंड स्क्राइबर। क्या लगा रहता है? बैंड स्क्राइबर। इससे किसी भी जॉब पर यहाँ पर समानांतर रेखा भी खींची जा सकती है। ये कोई जॉब है मान लीजिए और इस पर समानांतर रेखा खींचनी तो खींच सकते हैं, तो ये समानांतर रेखा खींचने के लिए भी प्रयोग में लाया जाता है। तो आप देख सकते हो इस टाइप का जो होता है ये vernier universal service surface gauge है, जिसके द्वारा इस पर लेथ मशीन पर भी जॉब को गोल जॉब को सेंटर में लाने के लिए इसका उपयोग में लाया जाता है। अब आप देख सकते हो clear clear. Next last question आपका इसका, क्योंकि मैं फिफ्टीन फिफ्टीन पंद्रह पंद्रह के क्वेश्चन में आपको हल करा रहा हूँ, जिससे अपलोडिंग में ज़्यादा दिक्कत नहीं आती है आपको और सुविधाजनक आपको पर डे मिल जाता है। तो इसके मैं आपको बता रहा हूँ कि देखिएगा ध्यान से देखना इस क्वेश्चन को। ये रहा आपका अगला क्वेश्चन, वे पदार्थ जिनमें निश्चित क्रिस्टलीय संरचना नहीं होती है उन्हें क्या कहते हैं? मतलब जब क्रिस्टलीय संरचना नहीं है तो कौन सा होगा? अक्रिस्टलीय। इसमें कुछ ज़्यादा दिमाग नहीं, तो अक्रिस्टलीय होगा। जिसमें क्रिस्टलीय संरचना निश्चित नहीं है उसे अक्रिस्टलीय कहा जाता है। क्या कहा जाता है? अक्रिस्टलीय। और ये यहाँ पर बात है क्रिस्टलीय संरचना केवल ठोसों में होती है। किसमें होती है? ठोसों में, और वो होती है क्रिस्टलीय संरचना। और जिसमें क्रिस्टलीय संरचना नहीं होती है उसे अक्रिस्टलीय कहते हैं। जिसमें बात बताऊं तो क्रिस्टलीय में तो अणु, परमाणु एवं जो है ना आयन व्यवस्थित क्रम में लगे रहते हैं। किसमें? यहाँ क्रिस्टल की अगर बात करते हैं तो अणु, परमाणु व आयन तीनों के तीनों व्यवस्थित क्रम में लगे रहते हैं, और जिसमें नहीं लगे रहते हैं व्यवस्थित क्रम में वह अक्रिस्टलीय होते हैं, है ना। याद रखना। यहाँ पर बात करते हैं पॉली का मतलब तो बहु होता ही है, एकल का मतलब एकल होता है यहाँ पर, और बहुरूपी पॉली का भी यहाँ आप समझ सकते हो। तो यहाँ पर ध्यान रखना दो ही चीज़ों का, एक तो क्रिस्टलीय का एक अक्रिस्टलीय का, जिसका मैं जिक्र कर रहा हूँ। पंद्रह पंद्रह क्वेश्चन इस कोरोना के समय में आपको प्रोवाइड करा रहा हूँ। एवरीडे आपको क्वेश्चन फिटर के मिलते रहेंगे। इसी तरह से कुछ क्लासें मैंने डाली हुई है जिनको भी देख सकते हो आप, तो आप उनकी भी क्लासों को जो है देख सकते हो fitter trade की प्लेलिस्ट में जा करके फीटर के लिए, है ना। तो आप रेगुलर में ये वीडियो मैं दे रहा हूँ और दोस्तों सारी क्लासें ले सकते हो। पेन ड्राइव कोर्स भी मिल जाएगा आपको, वो भी दिक्कत नहीं आएगी पेन ड्राइव के लिए भी, लेकिन उसके लिए आपको कोरोना तक वेट करना पड़ेगा। इसके बाद jugal sir online classes के ऐप की सहायता से भी आप जो है ना, ऐप की सहायता से भी जो है क्या कर सकते हो यहाँ, तो आप इसको डाउनलोड करके इसमें जो है पर डे जो है कुछ नए आप जो है वीडियोस देख सकते हो, क्लास सिलेबस का देख सकते हो, सारी चीज़ें जो इसमें मैंने दी गई है। तो फीटर वालों के लिए जो वीडियो क्लासेस नहीं मिलती उनके लिए परेशान होने की जरूरत नहीं है। वैसे तो मैं सभी ट्रेड की प्रोवाइड कराता हूँ, लेकिन स्पेशलाइज फीटर की भी प्रोवाइड करा रहा हूँ, तो आपको निराश होने की निराश होने की जरूरत नहीं है। उम्मीद है सारी की सारी बातें आपको ये जो मैं बोल रहा हूँ वो पसंद आ रही होगी। तो प्लीज़ प्लीज़ इसको क्या करोगे, लाइक करना, है ना, लाइक करोगे यहाँ पर देखिएगा, लाइक के बाद सब्सक्राइब और शेयर भी जरूर करना भूले नहीं। धन्यवाद होगा आपका।
बहुत बहुत आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, वंदे मातरम। ठीक है।